साथियों, नेता जी के बारे में बोलने के लिए इतना कुछ है कि बात करते करते रातों की रातों बित जाएं। नेता जी जैसे महान व्यक्तितों के जीवन से हम सब को और खास कर युवाओं को बहुत कुछ सिखने को मिलता है। लेकिन एक और बात जो मुझे बहुत प्रभाविश करती हैं वो है अपने लक्ष के लिए अनवरत प्रयास। विश्व युद्ध के समय पर जब साथी देश पराजय का सामना कर चुके थे, सरेंडर कर रहे थे, तम लेता जी ने अपने सयोग्यों को जो बात कही थी, उसका भाव यही था कि दूसरे देशों ने सरंडर किया होगा, हमने नहीं अपने संकल्पों को सिद्ध तक, सिद्धी तक ले जाने की उनकी शम्ता, अध्वितिय थी, वो अपने साथ भगवत गीता रखते थे, उनसे प्रेणा पाते थे, अगर वो किसी काम के लिए एक बार आस्वस्त हो जाते थे, तो उसे पूरा करने के लिए किसी भी सीमा तक प्रेयास करते थे, उन्होंने हमें ये बात सिखाई हैं, कि अगर कोई विचार बहुत सरल नहीं है, साधारन नहीं है, अगर इसमें कठिनाईयां भी है, तो भी कुछ नया करने से डरना नहीं चाहिए, अगर आप किसी चीज में भरोसा करते हैं, तो आपको उसे प्रारम करने का साहद दिखाना ही चाहिए, एक बार को ये लग सकता है, कि आप धाना के विपरित बह रहे हैं, लेकिन अगर आपका लक्ष पवित्र है, तो इसमें भी हिचकना नहीं चाहिए, उन्होंने ये करके दिखाया, कि आप अगर अपने दुरगामी लक्षों के लिए समर्पित हैं, तो सफलता आपको मिलनी ही मिलनी है, साथियों, नेताजी सुभाज, आत्मंदिर भर भारत के सपने के साथ ही, सोनार बंगला की भी सबसे बड़ी प्रेड़ा है, जो भुमी का नेताजी ने देश की आज़दी में निभाई थी, आज बही भुमी का पस्चिम मंगाल को आत्म निर्भर भारत भ्यान में निभानी है, आत्मनिर्भर भानते भ्यान का नेतृत्व आत्मनिर्भर बंगाल और सोनार बांगला को भी करना है बंगाल आगे आए अपने गवरव को और बढ़ाए देश के गवरव को और बढ़ाए नेता जी तरह ही हमें भी अपने संकल्पों की प्राप्ति तक अब रुकना नहीं है